दोस्तों, मैं Vikas Kohli यूट्यूब पे लेके आया हूँ टेनिस के रिगार्डिंग वीडियो। आज जो वीडियो लेके आया हूँ वो बहुत बड़े प्लेयर की वीडियो लेके आया हूँ, क्योंकि वो twenty time grand slam major champion है, वो है Rafael Nadal. Rafael Nadal का आज मैच था, स्पेन के खिलाड़ी हैं, twenty time grand slam major है, उनका टाई है ट्वेंटी ग्रैंड जो ट्वेंटी grand slam है रॉजर फेडरर के साथ और नोवाक जोकोविच के साथ। नोवाक जोकोविच और रॉजर फेडरर ऐसे खिलाड़ी है जिनके ट्वेंटी grand slam है other than Rafa Nadal. Roger Federer number one player बने थे जिन्होंने सबसे पहले लिया था, उसके बाद रॉजर उसके बाद Rafael Nadal ने लिया था फ्रेंच ओपन ने, और नोवाक जोकोविच ने लिया था विंबलडन 2021 लास्ट ईयर में। अब चाहेंगे रॉजर Rafael Nadal की वो फर्स्ट टाइम ऐसे प्लेयर बन जाए कि वो इक्कीसवां grand slam फर्स्ट टाइम ले सके। उनसे ये इंटरव्यू में पूछा भी था पूछा भी था कि आप इक्कीस साल के नहीं हैं, बट आप चाहेंगे कि इक्कीसवां grand slam आप ही जीते, हम ये चाहेंगे। और इक्कीसवें grand slam की वो बिड भी कर रहे हैं इस साल australian open 2022 में। आज उसी के रिगार्डिंग ही Post Match Analysis लेके आया हूँ दोस्तों। वीडियो में बढ़ने से पहले अब आप सबको फिर से एक बार ये बता देना चाहूँगा, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर जाके नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कर लो ताकि सारी की सारी दोस्तों आपको अपडेट्स मिल सके। अब बढ़ते हैं वीडियो के Post Match Analysis में। जो मैच था वो मैच था वो भी बड़े अच्छा प्लेयर था, वो था Denis Shapovalov. Denis Shapovalov भी अच्छी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस कर रहे हैं। विंबलडन में भी उन्होंने कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दिया था, वो सेमीफाइनल तक पहुंचे थे, उन्हें हराया था नोवाक जोकोविच ने। और इस बार भी वो अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, क्वार्टर फाइनल में पहुंचे हैं, बढ़िया प्रदर्शन किया। पिछली बार उन्होंने अलेक्जेंडर ज़्वेरेव जो वन ऑफ द कंटेंडर्स माने जा रहे थे उन्हें हराया, और इस बार वो बहुत करीब थे twenty time grand slam champion को हराने में, बट ऐसा नहीं हो पाया। उन्होंने फाइट अच्छी की, पहले दो सेट हारने के बावजूद भी वो पांच सेट तक लेके गए, बट Rafael Nadal में फिफ्थ सेट में कुछ ज़्यादा ही अच्छा प्रदर्शन कर दिया। अब Post Match Analysis में बढ़ते हैं पहले सेट की, और पहला सेट बहुत बढ़िया रहा देखा जाए। दोनों ने अच्छा प्रदर्शन किया, बट Rafael Nadal ने ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया। उन्होंने अच्छा सर्व अपनी हमेशा होल्ड रखी और Denis Shapovalov की उन्होंने सर्व तोड़ दी, एक ही बार सर्व तोड़ पाए, प्रदर्शन उन्होंने अच्छा किया। पहला सेट उन्होंने छः तीन से जीता, क्योंकि वो सर्व करवा रहे थे और एक ही बार सर्व तोड़ पाए तो पहला सेट छः तीन से जीता। और सेकंड सेट में भी बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया। सेकंड सेट में भी उन्होंने लास्ट में जब हो रहा था तीन तीन चार चार हो रहा था तो उन्होंने एक सर्व तोड़ दी Denis Shapovalov की, और सेकंड सेट भी बहुत बढ़िया जीता छः चार से। थर्ड सेट में Denis Shapovalov ने वापसी की, और जब Denis Shapovalov ने वापसी की उन्होंने भी प्रदर्शन बढ़िया किया और उन्होंने भी एक ही बार सर्व तोड़ने में कामयाब रहे और सेट थर्ड सेट जीता छः चार से। अब फाइनली उनके साथ सेट में स्कोर हो गया था, कोई एट सेट जीत गए थे।
और दूसरी ओर Rafael Nadal अभी भी दो सेट की लीड पे थे और Denis Shapovalov चाहेंगे कि वो लीड को वो तोड़े। अगले सेट में भी प्रदर्शन एकदम बढ़िया रहा। Denis Shapovalov की सर्व फर्स्ट थी और Denis Shapovalov ने इस बार भी Rafael Nadal की सर्विस तोड़ी और छः तीन से चौथा सेट अपने नाम किया। अब देखा जाए Rafael Nadal और Denis Shapovalov दोनों बराबर हो गए, क्योंकि Rafa Nadal first two set जीते और Shapovalov लास्ट टू सेट जीते, तो दोनों बराबर हो गए। अब कोई भी मैच पलट सकता था फिफ्थ सेट में, बट फिफ्थ सेट में Rafael Nadal ने पलटा मैच। फिफ्थ सेट में उन्होंने प्रदर्शन बहुत बढ़िया किया। फिफ्थ सेट में लास्ट में जाके उन्होंने एक सर्विस भी तोड़ी थी और अपनी सर्व पे होल्ड रखते रहे। फर्स्ट सर्विस कराए थे और जो उन्होंने लास्ट सेट था वो जीता छः तीन से। बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया Rafael Nadal ने। अब Rafael Nadal पहुंच गए हैं australian open सेमीफाइनल में। जो australian open सेमीफाइनल में पहुंच गए हैं Rafael Nadal Denis Shapovalov को हरा के। उनसे जब इंटरव्यू में पूछा भी गया था कि अभी आपकी बॉडी कैसे है, क्योंकि उनको बीच में इंजरी हो रही थी और बीच में स्टोमक पेन भी हो रही थी, बोल भी रहे थे जब। दोस्तों ये बता देना चाहूँगा कि Rafael Nadal ने इस बार डबल फॉल्ट बहुत ज़्यादा किए हैं। डबल फॉल्ट उन्होंने टेन प्लस किए हैं और दूसरी ओर देखा जाए Denis Shapovalov ने इतने डबल फॉल्ट नहीं किए हैं। एसिस भी इस बार Denis Shapovalov ने ज़्यादा ली है और Rafael Nadal ने कम ली है, बट इसके बावजूद भी Rafael Nadal ने Denis Shapovalov के ऊपर विक्ट्री हासिल किया, तो ये काफ़ी बड़ी बात है दोस्तों। जब आफ्टर फोर्थ सेट, सेट के बाद उन्हें उन्होंने कंप्लेन भी की थी कि स्टोमक में उन्हें ज़्यादा पेन हो रही है, उन टैबलेट्स भी ली, यही उन्होंने इंटरव्यू में बताया भी। देख फाइनली देखा जाए हमें लग रहा था कि बाद में क्या पता वो रिटायर आउट नहीं हो जाए, अच्छा हुआ वो रिटायर आउट नहीं हो, प्रदर्शन उन्होंने बढ़िया किया और Denis Shapovalov को इंजरी के बावजूद भी देखा जाए स्टोमक में पेन हो रही थी फिर भी उन्होंने हरा दिया और सेमीफाइनल की ओर बढ़ गया। ये इनके करियर का देखा जाए थर्टी सिक्स grand slam का सेमीफाइनल है। शानदार खिलाड़ी और रिकॉर्ड और दर बनाए जा रहे हैं और australian open का सातवां इनका सेमीफाइनल है। देखा जाए जोकोविच से ये बराबर आ रहे हैं धीरे धीरे, बट जोकोविच अभी बहुत आ रही है क्योंकि जोकोविच नौ बार पहुंचे हैं सेमीफाइनल में और दूसरी ओर जो रोज, रोजर फेडरर है वो भी बहुत बार पहुंचे हैं, वो भी सात आठ बार शायद पहुंचे हैं, सात बार से ज़्यादा ही पहुंचे हैं और Rafael Nadal भी सात बार पहुंच गए हैं। Rafael Nadal इस बार चाहेंगे कि australian open का खिताब वो जीते और सेकंड प्लेयर बन जाएंगे आफ्टर नोवाक जी नोवाक जोकोविच, जो हर एक खिताब दो बार जीत जाएंगे, ऐसे प्लेयर वो बन जाएंगे। प्रदर्शन वो बढ़िया कर रहे हैं Rafael Nadal. अब उनका जो मैच होगा वो मैच होगा मैट्यू बेरेटिनी वर्सेस गेल मोनोफिल मोनफिल्स के विनर के ऊपर, और जो उसका विनर था वो मैट्यू बेरेटिनी था। उसकी Post Match Analysis की भी वीडियो लेके आऊंगा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप ये बता दीजिए कि Rafael Nadal जीतेंगे सेमीफाइनल की नहीं। अगर जीतेंगे तो यस लिख के राफा वैमोज राफा लिख दीजिए, और अगर लगता है कि राफा इस बार अपसेट हो जाएंगे तो तब भी बता दीजिए। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करना दोस्तों, वीडियो को कमेंट करना और ढेर सारा प्यार देते रहना। धन्यवाद दोस्तों।